Hey guys welcome to my channel peppercorn kitchen. आज मैं बनाने जा रही हूँ एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल veg chowmein. तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग इंग्रेडिएंट देख लेंगे। यहाँ पे मैंने चाउमीन लिया है, एक चिंग्स का चाउमीन मसाला, नमक, यहाँ पे मैंने शिमला मिर्च, बीन्स, गाजर, थोड़ा सा लहसुन और यहाँ प्याज, ये ऑयल है। यहाँ मैंने सारे सब्जियों को लंबी लंबी काट के रख लिया है। अब चलिए इसको पकाने। यहाँ देखिए एक बर्तन में मैंने ऑयल डाल के पानी ले लिया है। अब इसे हम लोग गरम करने के लिए रख देंगे। इसको कवर कर देंगे तो जल्दी गर्म हो जाएगा। ये देखिए पानी अब गर्म हो चुका है। अब इसमें हम लोग चाउमीन ऐड करेंगे। हम लोग सारा चाउमीन ऐड कर लेंगे इसमें। ये देखिए सारा चाउमीन ऐड हो गया है। अब हम लोग एक फोक के हेल्प से हम लोग इस चाउमीन को सुलझा लेंगे। ये देखिए अब हमारा चाउमीन धीरे धीरे सुलझ गया है और ये पक भी रहा है। हम लोग को करीब 60 टू 70 परसेंट ही चाउमीन को पकाना है। ये देखिए ये देखिए हमारा चाउमीन अब लगभग पक चुका है। ये देखिए अब हम लोग एक बर्तन में इसको छान लेंगे और छानने के बाद अब हम लोग इस चाउमीन को वॉश कर लेंगे। ये देखिए ये मैंने वॉश करके ले लिया है। अब चलते हैं इसको पकाने के लिए। सबसे पहले एक कढ़ाई में यहाँ मैंने ऑयल डाल लिया है। ऑयल को गर्म होने देंगे। ये देखिए ऑयल गर्म हो गया है। अब इसमें मैं लहसुन ऐड करूँगी। ये ऐड कर दिया मैंने। अब मैं इसमें कटे हुए प्याज को ऐड करूँगी और इसे ज़्यादा मैं नहीं भूनूँगी, बस हल्का ही भूनूँगी, प्याज का कलर सिर्फ वाइट हो जाए उतना ही भूनूँगी। ये देखिए ये वाइट होने लगा है। तो अब इसमें मैं बी कटे हुए जो बीन्स है वो ऐड करूँगी इसमें।
ये बीन्स को ऐड कर दिया है और जो अब कटे हुए जो गाजर हैं उसे भी ऐड कर लूँगी। हम लोग को बस एकदम हाई फ्लेम पे थोड़ा ही पकाना है और इसे भून के हम लोग हल्का ही पकाएँगे। ये देखें, हम लोग को सॉफ्ट नहीं करना है सब्जियों को। अब इसमें मैं चिंग्स का जो चाउमीन मसाला है वो मैं इसमें अभी ऐड करूँगी। ये देखिए, ये सारे सब्जियों को मैंने ऐड कर लिया है। अब ये एकदम भून के रेडी हो चुका है। अब इसमें कुछ भी नहीं करना है। ये वेजेस सॉफ्ट हो गए। अब इस चाउमीन को हम लोग को इस वेजेस में ऐड करना है। सारे चाउमीन को हम लोग धीरे धीरे ऐड कर लेंगे इसमें। ये देखिए, हम लोग को चाउमीन को ऐड करके उसे मिक्स कर लेना है अच्छे से। हम लोग को हाई फ्लेम पे ही सारा कुकिंग करना है इसमें। ये देखिए, लग रहा है ना बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल veg chowmein. एक बार घर में आप सब ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही टेस्टी रेसिपी, बहुत टेस्टी लगेगा और बहुत इजी रेसिपी है। ये देखिए, एकदम ये चाउमीन बनके एकदम तैयार है। अब इसे सर्व कर लेते हैं। ये देखिए, रेस्टोरेंट स्टाइल veg chowmein बनके बिल्कुल तैयार है। कितनी इजी रेसिपी है। आप लोग इस रेसिपी को घर में ज़रूर बना के मुझे बताइए कि कैसा लगा आप लोग को। ये बिल्कुल इजी रेसिपी है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करिए, मेरे वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए। Thank you, thank you for watching.